दोस्त इस वीडियो हम बताएंगे नकसा में जो सांकेतिक चीन होता है आप लोग देखेंगे जो नकसा देखेंगे उसी पर आज हम बात करेंगे देखिए आप देखेंगे तो लेट सेड जो है इधर आपको दिख रहा होगा नकसा का सिंबल ठीक है इस नकसा का अर्थ क्या ह इस सेड़ दिखता हुआ इसका थोरह हम आप क्या करेंगे इस भी इस से में तो रिटिल्स में जनकारी लेंगे और आप लोग को भी बताएंगे ठीक है इस वीडियो को पूरा देखिए कुछ-कुछ नया चीज़ आपको देखनों को मिलेगा अगर पहले से भी जानते हैं फिर भी कुछ-कुछ हीज़ आपको इसमें नया देखनों को मिलेगे ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं देखिए थे हुआ पर नक्सामे इस Image कि यह जो आप देख रहे है ठीक है यह फर्स्ट में पर यह का आए है यह तीन वीदु से काटा हुआ है इसका अर्थ क्या हो तो उसका सिंबल होता है जीला से, किस से जीला से, यह उसका सिंबल जीला माना जाता है, जिस परकार इसको राज है, इसी परकार यह जीला है, ठीक है, समझ गया है, और उसके बाद देखे, यह हम बता दिये, इतिस राम देखे, एक डॉट से काटा हुआ है, एक डॉट से दो का सिमबल होता अगर नक्सा में तो इसका मतलब यह उसके बाद देखेंगे ये बिन्दू बिन्दू लागा हुआ है बहुत सरह बिन्दू बिन्दू लागा है इसका मतलभा होता है डिकाओं लाज़ europé इसको तोखा लाइन आप जो है जब नक्सा में देखेंगे तोखा लाइन आपको दिखिने को मिलेगा ये भी ठीक है तोखा बोला जाता है समझे तो आगे हम बात करते है ठीक है देखे उसकी बात जो है अगर आप देखेंगे आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर कुछ आपको उपर में देखे थे उसी प्रगाई लेकिन इसमें कुछ आपको आकार में कुछ अंतर देख रहा है इसका मतलब होते यह दोनों गाउं में नाला का आधा अधा हिस्सा है जिसको आप नौर्मल भासा में देखे यहां पर भी लिखा हुआ है ठीक है लिखा हुआ है निस्वा नीश्वा नीश्व बोलता हैं यह पूरा हिस्वा है त्रेजिए यह पूरा हिस्वा है ठीक है एक गहों में सरका क्या है सरक मतलब नाला का पूरा हिसा है और उसके बाद सरक का पूरा हिसा है समझे नहीं समझे होंगे देखे यहाँ पे आधा आधा हिसा हो गया दोनों सरक का आधा आधा हिसा ठीक है पूरा नाला का यह पूरा हिसा आई पूरे सरक का पूरा हिसा यानि गाउं में जो है जिस परकार ये नाला का दोनों क्या करता है और लैप करता है यानि ये दोनों आधा आधा हिसा आता है उसी परकार जिए आधा हिसा नाला का दो गाउं का था यहां पर जो आपको हम बताएं है ठीक है उसी परकार इसमें देखें दोनों गाउं का सरक आदा आदा इसमें मैच कर रहा था, यह तुन हो गया, उसी परकार यह पूरा, आई यह देखेंगे तो यह पूरा क्या है, नाला है, यह पूरा सरक है, ठीक है, फिर हम आगे थोड़ा बात करेंगे, देखें, हम आगे जाएंगे, तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे देखें यह सिम्बल है, यह देख रहे हैं, यह सिम्बल, यह सिम्बल जो देख रहे हैं, यह बला, तो यह सिम्बल का अर्थ क्या होता है, ठीक है, यहाँ पर तो आम फिर से ले लेते हैं, यह सिम्बल, ठीक है, तो इसका अर्थ होता है आपको दोनों गाउं में नदी या सरक का जो अ दोनों गौओं में नदी या सरकाधाता हिसाता उसी पर गार ये देखे होंगे ठीक है यह देखे गौड से देखे आप लोग जानते भी होंगे इसका अर्थ यह जो है अस्थाई मेर है क्या है अस्थाई यानि फिक्स मेर ठीक है उसके बाद फिर जाएंगे आप तो एक बिंदू-बिंदू टैप यह यह फिक्स नहीं हो यह मेर जो देख रहे हैं यह मेर फिक्स नहीं होता है यह इसको आस्थाई बोलते है यानि फिक्स नहीं है अस्थाई मेर ह ठीक है आई के खारीज मेर होता है ठीक है यह भी आप नक्साम देखेंगे तो इसका अर्थ होता है खारीज मेर होता है ठीक है तो यह सब का अर्थ होता है यह सारा चीज आपको नक्सामे मिलेगा ठीक है आपको सारा एक एक चीज नक्सामे मिलेगा यह सारे चीज ठीक है फिर यह जो आप सिंबल देख रहे हैं ठीक है इसका मतलब माकान समझ आप तो लोग माकान जानते होंगे तो माकान जो है न अलामत खेसरा माकान जो रहता है उसको अमान अलामत खेसरा बोल जाता है उसके बाद यह जो आप देखते होंगे इसको पका बांध या तलाव का खेसरा म कोई पकाची या सिम्टी बालू के दौरा कुछ ना कुछ उसपर कोई काम किया रहाता है ठीकए तलाप पर पोखडी इसको बोलते है तो उसका खेसरा कोई मतलब समझे और खेसरा ठीक है वो खेसरा है उसके बाद देखे ये आप देखते होंगे ठीक है तो इसका मतलब क्या है ठीक है इसका मतलब आखिर क्या है तो इस सारे का मतलब इस सारे मतलब अगर आप समझते है तो इसका बहुत ही अलग अलग चीज होता है अलग अर्थ होता है ठीक है अलग ऐसा ऐसा से बहुत सारे से सिंबल मिलता सब एक ही जैसा देखने में लगा लेकिन थोड़ा बहुत का अंतर रहता है जिससे आपको चीज़ को आप समझ सकते हैं जिस परकार आप जो है यह बांध होता है क्या होता बांध तो खेसरा यारी बांध है यह ठीक है यह बांध हन है बांध हं बहुत बहुत ब्यक्ति यह समझते होंगे ही ठीक है मांथ मतलब बहुत सारे व्यक्ति बांध नहीं समझते होंगे ठीक है दो बांध स्मझेवग्र में होंगे आचानी से बांध समझ गये होंगे ठीक है ठीक है बांध खेसरा लाइन ठीक है उसी बरकार एक यहां पर देखते होंगे बारा बांध का खेसरा लाइन यह बाड़ा देखे यह तो आपको छोटा हो गया और यह हो गया बाड़ा ठीक है यह बाड़ा वाला हो गया तो बारा बांध का खेसरा लाइन ठीक है और उसके बा 12 13 14 कुछ भी हो सकता है लेकिन इसी गाउं का जो नक्सा होता हूं कई सीट में यानि चादर में बाटा रहता है चादर सीमा या मार्जन लाइन इसको बोलते हैं ठीक है तो बहुत सारे व्यक्ति इस चीज़ को अच्छा से नहीं समझते हैं ठीक है जो नहीं समझते उनके वह भी समझ जाएंगे जो समझ रहे हैं उनके लिए रिवीजन हो जाएगा ठीक है फिर हम आगे बात करेंगे ठीक है आप गोड़ कीज़ेगा यह नॉर्मल चीज नहीं है आप लोगो नॉर्मल लगता अगर यह सब समझ जाएंगे नक्सा में देखने हो कि मिलेगा अगर कोई भी पूछ दे तो अब आसानिस उसका जवाब दे सकते हैं ठीक है फिर हम आगे बात करेंगे यहां भी देखिए उसके बाद हम आगे जाते हैं ठीक है आगे जाते हैं तो कहां जाते हैं तो देखिए कुछ-कुछ सिंबल आपको फिर नजर आएगा ठीक है यह सिंबल को क्वशा रहा है लेंकिन बहुत जगही सिंगल नैन का जो एक मतलब चला गया लालू जादप जिस समय भिहार का मुख मंत्री भनेत गाट लालू जादप ठेक उस समय तक समझें सिंगल लेकिन हम आपको यह बताएंगे कि 2000 के आसपास ठीक है जो व्यक्ति नहीं जम है मतलब बहुत जगह तो 2000 के आसपास जो है ना उस समय सिंगल लेंड चलता सिंगल लेंड मतलब ट्रेन धीरे धीरे चलता है और इतना फास्ट अभी के तरह और इतना लंबा चरह डबानी रहता इतना पतला सा डबा रहता था और नॉर्मल सा ठीक है उसको सिंगल लेंड कहते है तो जहां पर देखेंगे समझे ये लेंड ये गुज़रा है तो वहाँ सिंगल लेंड का रिल लेंड गुज़रा है सिंगल लेंड ठीक है और ये देखें ये डवल है जो अभी चल रहा है भी देखते होंगे तो उसको डवाल लाइन बोले जाता है ठीक है इसको डवाल लाइन बोलते हैं तो बहुत व्यक्ति जानते भी होंगे बहुत व्यक्ति नहीं भी जानते होंगे तो कोई बात नहीं ऐसी धीरे-धीरे पढ़ते रहेंगे और समझते रहेंगे ठीक है फिर हम नीचे ले लेते हैem, आप लोग को आच्छा होगा, समझ रहे हैं, देख्ये, देख्ये। यहां पे जो आप देख रहा है, यह जो तीन लखिर है, बीच में एक लखिर भीग में और यह लसे सब्चेDonald उसरड रहा हो, ठीक है? तो इसका अर्थ क्या होता है इसका मतलब आप पाइफ लाइन समझते होंगे बहुत कोई चीज़ का भी पाइफ हो सकता है बहुत सारे सहर में आपको देखने को मिलेगा पानी के लिए पाइफ बिच्छाया जाता है मोटा सा आप बहुत जगव तेल टन के मादले तेल के यह जो यहां से भी प्याफ गुज़रेगा वहां पर कुछ नहीं का यह प्याफ ठीक है तो पाइफ लाइन होगा ठीक है ठीक है पाइफ लाइन और उसके बाद यह देखते हों गाँ गहर में जाएंगे न तो इसी परकार बास का जो है बनाया रहाता एक तक्ता देदेता है तक्ता नीचे से मास का मनाया रहात, एक तक्ता उपर से डाल के, ठीकी तो इस प्रकार करता है, इसका अर्थ होता है, यह जो यह ना नॉर्मल चीज नहीं है, एस पूरे गाउं का जीमन रखा ईसी पर नीज़ भर करता है, तो इसको हम क्या करते हैं, बान्ध का, खेसरा लाइ एक मिनट थोड़ा मिधर आ जाते हैं देखे यहाँ पर यह सिंबल आपको नजर आता है अब बहुत व्यक्ति नहीं समझते हैं तो नाव तो समझते होंगे नाव नाव है यह नाव सिंबल है जहाँ पर नाव वेगेरा चलता हो ठीक है? नाव तो यह नाव का एडिया होगा क्या हो गया? जहां से नाव वेगेरा गुजड़ता है या नाव अस्थाइ रूप से यहाँ पर है ठीक है? या यहाँ पर नाव सम्मंदित कोई कार्य वेगेरा होता है एक जगा से दूसरे जगा जाने का यह साधन हो सकता है तो इसको बोट भी बोलते है ठीक है और यह जो देखने इसका अर्थ होता है जील अगर कहीं पे है अगर मान के चलिए नक साइम दिखने को मिलेगा तो समझेगा यह जील है क्या है यह जील है क्या है यह जील हो गया ठीक है यह जील हो गया जील ठीक है और यह जिएए ब्हूत भ्यक्ति नहीं समझे, myl समझें होंगे फथर ठीक है यह फट्थराय का इंधर ऑर्ड है, और मेर्ध पहण कुम लेवल क्रोसिंग होता है तो उस चीज़ के लिए बहुत ऐसे चीज़ आपको तोड़ तरीका या नाम लेवलिंग का भी नाम होता है तो इस लेवल का एक नाम है इसको क्रोसिंग लेवल बोलते हैं क्रोसिंग लेवल ठीक है यह मतलब कहने का मतलब यह जो है शिम्बल है बस आपको इस समझ जाना रहे हैं इसका यूज बेगेरह जो है दखे उसके बाद हम आगे अगर चलते है ठीक है तो बहुत सारा गोल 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 टैपर सिम्बल मिलेगा ठीक है इसको तोरह हम ले ले लेते हैं जून कर लेते हैं जिससे आओर अच्छा से समझ में अपको आए लेगा आज दखे यहां पर देखते होंगे यह क्या है ज़सको बोलते हैं तीन सिवाना जो यहां पर किलास करते हैं पूरे आफ लैंग में या online में आप लोग को पता यह त्रेनिंग सेंटर है गोवर्मेंट उप्रोवल ट्रेनिंग सेंटर है जहां पर बहुत सारे अलग अलग एरिया का भी लोकल एरिया का सभी परकार के एश्रिंट करते हैं और आप भी करना चाहते हैं यहां पर आपका भी स्वागत है ऑफ्लैन में भी ओनलैन में भी एक दम आपको एक देखे यह गोर्मेंट एप्रूप ट्रेनिंग सेंटर और पूरे बिहार जहार खंड में ठीक है अगर अभी ऐसकर से आपको कहीं देखने को मिल सकता है लेकिन वह जैनूट है पढ़्मेंट में आपको, से नॉलेज परपस से कोर्स कर ले तो कोई भी चीज होता है अमीन का ठीक है ठीक है तो आपको महुत ऐसे यूटूब आपको आमीन का बैगरउंड नहीं होने करण जो है वह कुछ आपको पड़ाते हैं आपको देखने को मिलेगा और आपको नॉर्मल सा सोटी पिकरी प्रवाइड करेंगे ठीक ना और लेकिन इसे कम यहां से कम फी ही ले लेंगे लेकिन जो यहां पे चीज आपको मिलेगा ना देखे वो टला है ठीक है यहां पर आपको सोना सोना मिलता है तर टनना सोना का किमत में तो फरक आएगा ना आप नॉर्मल ज्यादा फी भी नहीं है इसको तीन सीमाना पोड़ते हैं तीन सीमाना का पत्थर होता है इसको बोलते हैं ठीक है तीन सीमाना पत्थर सभी व्यक्त ए गोल गोल बहुत व्यक्ति को गुमा देते हैं इसार सीमाना पत्तर सबस्क्राइब लिख भार्प सारी पड़ातें हैं एनने जो नहीं पढ़े सारी चीज़ पड़ाते हैं तो आपको बाड़ी की से सारा चीज समझा जाता है समझ रहा है चले ठीक आगे बढ़ते हैं तो यह जो है आपको यह जो दो कि जैसे तीन सिमाना होगे तो यह चार सिमाना है ठीक है और इसको बंबा बोलते हैं तो यह बंबा बोलते हैं तो यह बंबा है ठीक है और इसको भी बंबा बोलते हैं अगर वह इसा मिल गया फिर भी बंबा और अगर इसा मिल गया फिर भी इसको बंबा बोलेंगे ठीक है ये भी बंबे है ठीक है और ये भी बंबा ही है उत व्यक्ति इसको लग समझते होंगे लेकिन ये भी बंबा ही है ठीक है तो इसको ही आप बंबा ही बो दीन मेुड़ा तो चलिए हम बताते हैं यह जो यहां पीडास के उनको अच्छा से पता ही क्या है यह high-p dared तीन मेरा जो पड़े होंगे ठीक है यह तीन मेरा ठीक है यह क्या है यह क्या है यह यह भी तीन मेरा ही है इसको भी तीन मेरा पड़ेंगे तीन मेरा तीन मेरा बंबा नहीं मैं समझेंगे तीन मेरा बंबा अब जिस परकार जो इसको बंबा पड़े न यह भी देगे बंबा के अंदर तीन मेरा है उसलिए confused होंगे बहुत वैक्ति कि गोला लगा है तीन मेरा तो कुछ और पड़े हैं यह कहां से आ गया तो यह गोला लगा है तो यह तीन मेरा बंबा यह तीन मेरा बंबा ठीक है आई चोग खूट है तीन गो यहां पर था तो तीन मेरा तिर्भु जैसे यह तो चणर मेरा बंबा क्या है रभी चार मेरा बंबा समझे भी प parenth है तो चार मेरा बंबा गोला लगा दिए तो यह अक्यलिए रहा था चार मेरा ठीक है आगे बात करते हैं देख़ें आगे चलेंगे हम देखें यहां पर गौर You Бог देखें यहां पर आपको दिखने को मिलेगा ये तो ये क्या है इसको तीन मेरा क्या तीन मेरा या तीन मेरा बहुत भी अक्तिव है तीन मेरा ये मुस्तकील है मुस्तकील आप लोगों मुस्तकील बढ़ा है ना तीन मेरा ये मुस्तकील है क्या है ये मुस्तकील सोब का सब मुस्तकील देखे ये जैसे आ मेरा मुस्तकिल ठीक है उसी परकार आप इस में जाएंगे तो यह भी देखिए यह तीन अगए बढ़ेंगे तो फिर फिर थोड़ा आप देखे क्या है आप लोग जानते होंगे तो बताइए नहीं तो फिर हम तो हैं ही बताने के लिए ये सारा क्या चीज़ है ये इसको चो मेरा बोलते हैं जिसको चार मेरा भी लिखते हैं चो मेरा ये चो मेरा है गोर्ड नहीं समझेंगे चार गो देखें गोर्ड किजिए जहां पर देखोंगे चार गो यहाँ पे जो है नोब सो इतना समझए अस्तार रास्ता बोल रहे मुझाए तो आप indici युखाल करना देखनों कि मिलेगा चार छार लगा कि टीक लगा हुआ है इसका अर्थ हो अब इस में आएंगे इसमें क्या है ये देखेंगे अब बोलेंगे सरी जसमें क्या है सारे मुष्थ केल сторत होता है आरे मुष्थ कायम करते है Сп middle कायम ना भी करते हैं जब कभी चाहता है तो इसिसे हम पकरके नाभी करते है एक मुस्तकिल को दूसरे मुस्तकिल से मिला के बहुत सारे पड़किरिया होता है उस सारे पड़किरिया हम जो प्रैटिकल करते हैं तो सारे पड़किरिया पर बात करते हैं तो उसलिए यहां से करेंगे डेड़ी प्लेवल में पड़ेंगे मांके आप जो है बहुत सारे यहाँ पर ड्रेक्ट बात करके बढ़ते हैं यह नहीं कि आप कोमेंट करके कोशन पुछिए फिर हम जवाब देंगे तो मेरे उपर है यहाँ पर ड्रेक्ट आप पूछ सकते हैं जो यहाँ पर किलास करते हैं उनको पताएगे यहाँ बिड्रेक्ट की सुब्दा है ठीक है बहुत व्यक्ति थोरा जब मस्ती में आप लोगों को लगते होंगे ठीक है तो मस्ती में थोरा कभी कभी मस्ती कर लेते हैं पढ़ाई के साथ ही ठीक है फिर आगे बात करते हैं इस सारे मुस्त्कील है ठीक है देखे इस सारे क्या है मुस्त्कील है समझ गया यह भी क्या है मुस्त्कील ही है ना तो दूसरे गाउं से प्लोट लिया गया जो रहता है ना है ठीक है इस सारे मुस्तिकिल में इस परकार जो आपको देखने को मिलेगा ठीक है ये सारे ठीक System so कि आगे बात करते हैं छोटते हैं थैक है यहाँ पर लिखें कि इस अफ सिंबल आप जो है बहुत जगा में के दां एक है jarum प्राइशन मिलता ही है लेकिन मां की आप इस सब जो देख रहे हैं ठीक है इस सब नक्षा में ज़रूरी नहीं आपको मिलेगा ही उसाब अधिकतर मिलता है यह देखे यह तो आप लोग जानते हैं बेंच मार पथर ठीक है यह आप देखते होंगे पथर बंबा पथर पर यह बॉन का सीमा वाला यह इन समझे बॉन सब है क्या बॉन सब है जितना भी बॉन वेगे रहा यानि मन मतलब जंगल फुरेश्ट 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 नहीं समझते हैं ठीक है अब बागी तो आप लोग समझते हैं फिर आगे वरते हैं थरह स्पीट में आप चलते हैं देखिए ये जो है ना ये हमन्दीर ये मंजीद ये चर्च और ये है गिरुड्वारा ठीक है आगे बात करेंगे इसको जो है समसान गाट बोलेंगे ठीक है इसको समसान गाट ये हिंदु धरम का समसान गाट कर्विस्तान इसायों के लिए इसाय का है एक कर्विस्तान है मुस्लीमों भाई के लिए ठीक है यहां पर देखोंगे मकवारा मकवारा बहुत व्यक्ति को मकवारा भी जैसे आप इतियास पगरेंगे तो मकवारा वेगरा भी जो इतियासी की व्यक्ति सब थे उनको मकवारा व प्रिसमें जाएंगे तो यह देखिए यह वला यह विस्त्राब्ता हो भी भाका is不是 यह भूं यह ठीक है यह यह बन भी भाग का यह ठीक है बन भी भाग का जो भी होता है आपको यह बन भी भाग में आपको देखने को मिलेगा अप लोगों कुछ कोमेंट बेगरा है कुछ ही से संबंदित आप बोल सकते हैं ठीक है फिर आगे बात करेंगे फिर देखिए आगे हम बात करेंगे इसका अर्थ क्या है तो बिदुत खंबा आप लोग बिजली वाला खंबा नहीं देखते होंगे वही बिजली वाला खंबा है यह टेलीफोन वा वाला खंबाल रेलेवे सिंगनल जो रेलेवे सिंगनल ठीक है और आगे बात करते हैं चलिए कि देखे एक मिनेट डिस्टॉप नहीं देखे यह जो देख रहे हैं इसको कुवां यह क्या है कुवां है कुवां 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 पक्का कुवां यह कच्चा कुवां यह पड़ियुक कुछ भी हो सकता है समझे अपड़ियुक यानि बंद किया हुआ कुवां ठीक है यह अभी है नहीं बंद किया हुआ कुवां ठीक है आगे बात करेंगे हम, ठीक है, आगे हम चलेंगे, आद देखेंगे, ये आपको एक मिनिट, थ्वरा बगान सबको देख लेते हैं, अब पेर पौधा, देखिए आम का बगान, क्या है ये आम का बगान, ठीक है, ये इसको बगान बोलते हैं, ये पान का बगान, ठीक है, ये स की चाई का बगान हो गया चाई का बगान ठीक है यह पक का मकाद या रिय्क्री सिंद कि आज़ें परवत गईरा रहता है ठीक है परवत का अणार लिया है वहा भूमी है जहां परवत आपको देखनों को मिलेगा पहार जान भूमि पहारे पहारी पहारी अमें पाल अन्य आए तैऒर लोग डिकल डिक्ट आहे एक पथरी ला जमीन यह पथरीला जमीन पत्थर वाल जमीन है यह जो देख रहे आ första बड़ा गुम गुमदुमा गुमदुमा यरियो यो पथर का एडिया में आप हो दिखने का ये शोत्나 कशााय। तो इस स में नसकिने कर जाने कि और पहारी दोर जीन, में टो जाते हैं, ठीक ए फिरागे बात करते हैं देखिए उसके बात देखिए बहुत सारे सिंबल होता है देखिए ये पुरानी भूमी ठीक है ये पुरानी भूमी है ये नई भूमी है परती है परती भूमी घास वला एरिया ये खदान वला एरिया ये अन एडिया में गिंतियात है बांकी एरिया में इतना कितना सिंबल प सबसाब आपको माहिने रखता है ठीक है आगे बात करते हैं कि आगे हम बात करेंगे चलते हैं देखिए उसके बाद आप चलेंगे इधर आब हम जल्दी जल्दी आपको खतम कर देते लगदें कि सर कितना टेम लगा दिए ठीक देखिए यह जो है न कुछ-कुछ बिरीच ठीक है यह पारस जंगल के यह जो देखते होंगे परती जंगल परती जंगल है यह मिस्त्रित है सब ही परकार के से मिस्त्रन मिस्त्रित है है औरीएल का फयर है कैसि खजूर-ि गापर टार को फिक है हाइए MICHAEL चुछ फटाल नहीं थे आप जानते होंगा इस पर लेगह यहां पर बहुत सारा पेर है पिर आगे बात करते हैं है इदर आएंगे यहां पे चलिए तरह स्पीट दें ले थे नहीं देखे आपसारा पेर तो पढ़िये लिए हैं इसमीले दो कि इस साल पेर यह बरगत पेर यह इमली का पेर मास का पेर यह जहाँ हो गया है यह अन्य बूरीच हो गया ठीक है अन्य पेर हो गया ठीक है यह सा तो इस सारे चीज़ है आपको नकसा में देखेंगा होका जहां मिलें होगा जहां होगा नवा कर दो समझत्धात करना में है जनकरी के साथ पढ़ भी सकते हैं ठीक है तो यह आपको कह सब्संस नहीं मिलेगा एकieli हमास करना चाहते चाहते हैं और पूरे क्लियर करना चाहते हैं आप किलास के अलावा भी सौपोर्टिंग किलास जो डॉट वेगरा जो भी प्रोब्लम है कुछ पुछना हो उसके लिए भी किलास यहां पर फेसलेटिए कि अगर आप किलास करते हैं तो आपको अलग से एक टैम दिया जाता है उ पूछिए अिवकि पूरे को क्लियर किजिए नहीं पारदर सी हो जाईए हर चीज ठीक है तो आप कर सकते हमाभर कादक के जिए डिस्क्रिप्शन में जाके बिसेश जनकारे लीजिए और कॉल करिए कड़िये या ना करिए को और कॉल करके तो पता कीजिए ठीक है क्या है कि वार्ट सब्सक्राइब मैसेज कीजिए जानिए समझे ठीक है फिर तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में इसी नौलेज फूल वीडियो में ठीक है तो आज के लिए बस इतना ही जाहिं मंदे मात्रम आपलोग सभी वैक्ति खुझ रहे थान दृस भर है स्वर्ष रहे और मस्त्र है जो भी है इस्टूडेंट जो भी वैक्ति जो मेरे वीडियो देखते हैं अज जो नहीं भी देखते हैं सब खु